भारत देश में उत्पन्न कोयले की कमी के कारण मध्य प्रदेश में छाए बिजली संकट पर प्रदेश सरकार नियंत्रण कर रही है। जल्द ही प्रदेश के किसानों को 24 घंटे भाजपा बिजली उपलब्ध कराएगी। दरअसल छिंदवाड़ा दौरे पर पहुँचे भाजपा प्रदेश किसान मोर्चा के अध्यक्ष का आज अल्प समय के लिए चर्च तिराहा पर आगमन हुआ। यहाँ पर किसानों ने उनका फूल मालाओं से स्वागत सम्मान किया गया। बिजली संकट को लेकर डीटी न्यूज द्वारा पूछे गए सवालों पर उन्होंने कांग्रेस को ही अपने पुराने दिन याद दिलाने की बात कही गई एवं वर्तमान में बिजली संकट पर नपी तुली बात कही। देखिए ये रिपोर्ट। मध्य प्रदेश किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष दर्शन सिंह चौधरी छिंदवाड़ा दौरे पर आए हुए थे। यहाँ पर बैतूल वापसी के दौरान जुन्नारदेव में किसानों ने उनका गर्मजोशी से स्वागत सम्मान किया। इस दौरान डीटी न्यूज से चर्चा में उन्होंने पंचायती चुनाव में भाजपा का फूल खिलना निश्चित बताया है, तो वहीं कांग्रेस पर झूठे बोलने एवं किसानों को बहकाने की बात कही है। इतना ही नहीं, बिजली संकट पर पूछे गए सवालों पर उन्होंने कांग्रेस को ही पुराने दिन याद दिलाने की बात कही है। स्वागत सम्मान के दौरान राजू नंदवंशी, शिवपाल यदुवंशी, भागलाल यदुवंशी सहित बड़ी संख्या में किसान उपस्थित रहे।
जनता पार्टी किसान मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते मेरा छिंदवाड़ा नहीं, पूरे जिलों का दौरा लगातार चल रहा है और छिंदवाड़ा में आज हमारे जिलाध्यक्ष और प्रदेश मंत्री के नेतृत्व में अभी हमारे चाहे चौरई का कार्यक्रम हो, छिंदवाड़ा का हो और अभी जिन्ना परासिया का कार्यक्रम करके मैं बैतूल जा रहा हूँ और इसी दरमियान हमारे यहाँ कार्यकर्ताओं का उत्साह देखते ही बन रहा है। निश्चित ही आने वाले समय में चाहे वो हमारे पंचायत के चुनाव हो, चाहे नगरीय निकाय के चुनाव हो, इन चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मत को बहुत अच्छे से और बहुमत के साथ जिताया जाएगा, ऐसा कार्यकर्ताओं का उत्साह बता रहा है। पूरे प्रदेश में जो वातावरण बिगाड़ने का कांग्रेस ने काम किया है, पिछड़ों के साथ छलावा करने का काम किया है, भारतीय जनता पार्टी हमेशा से भी अंत अंत्योदय का लक्ष्य लेके चली थी और उसी लक्ष्य के आधार पर हम कह सकते हैं कि अब जनता किसी भी प्रकार के भ्रम में नहीं आएगी और आने वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की कमल के फूल को खिलाएगी।
चूँकि भैया आप प्रदेश अध्यक्ष हैं और अभी वर्तमान में देखा जाए तो पूरे प्रदेश में बिजली का हाहाकार मचा हुआ है, जिसको कांग्रेस ने मुद्दा बना के सरकार को घेरने का प्रयास किया, इस पे क्या कहेंगे?
कांग्रेस को तो मुद्दा बनाने का अधिकार इसलिए नहीं है कि हम उस जमाने को याद कर लें जब अब हम सरप्लस बिजली में थे। अभी वर्तमान में पूरे देश के अंदर कोयला की कमी जरूर आई है, लेकिन हमारे मध्य प्रदेश में अब नियंत्रित स्थिति हो चुकी, नियंत्रित स्थिति हो चुकी है और आगामी समय में एक दो दिन में पूरी तरह से नियंत्रित हो जाएगी। बिजली में किसी भी किसान को परेशानी नहीं आने दी जाएगी। ये 24 घंटा जो फीडर वाइफेशन करके गांव में देने का काम वो भी हमने किया है और आगामी समय में भी किसान को रियायत देने का काम करेंगे।